यदि आपका Health Insurance है तो कंपनियों के जिन हॉस्पिटल से टाई अप होते थे उन्हें नेटवर्क हॉस्पिटल कहा जाता था, अभी भी कहा जाता है। वहां पर कैशलेस सिस्टम होता था, यानी आपको पैसा देने की जरूरत नहीं है, डायरेक्ट कंपनी उनको पैसा दे देती है। लेकिन कई लोग ऐसी जगह इलाज कराते थे कि जहां पर कैशलेस सिस्टम नहीं होता था और वो नेटवर्क हॉस्पिटल नहीं थे, यानी कंपनियों से उनका टाई अप नहीं होता था, तो वहां आपको इलाज करने के बाद में पैसा पूरा देना पड़ता था और बाद में आप कंपनी से रिएम्बर्समेंट करते थे, तो इसमें बहुत दिक्कतें जाती थी। ये बात जब सरकार तक पहुंची तो सरकार ने एक नया प्रावधान लाया कि नेटवर्क हॉस्पिटल हो या नॉन नेटवर्क, जहां नेटवर्क नहीं है वहां से भी अब कैशलेस सिस्टम लागू हो जाएगा, कंपनी को वहां भी कैशलेस की व्यवस्था देनी पड़ेगी।